sentence में क्या-क्या पढ़ाऊंगी, देखो ध्यान से सुनो, सबसे पहले तो sentence का मतलब होता है, group of words with complete meaning, group of words with complete meaning, शब्दों का ऐसा group जिसमें हमें पूरा-पूरा मतलब समझ में आ जाए, तो sentence क्या है, words का group जिसका meaning कैसा हो, complete हो, अब हम इस sentence के बारे में क्या-क्या पढ़ेंगे, एक तो हम पढ़ेंगे बिटा, sentence के parts, एक हम पढ़ेंगे sentence की types, दियान से देखो, पूरा topic क्लियर कर रही हूं, कितना पढ़ाऊंगी, sentence के parts में मैं आपको सिखाऊंगी, subject, दो parts होते हैं sentence के, और predicate, types भी दो तरहा की होती हैं, एक तो on the basis of creation, और एक होता है, on the basis of meaning, meaning के base पे sentence की 5 types होती हैं, सबसे पहला simple, दूसरा interrogative, optative, और पांच में type होती है, बच्चों, exclamatory, यह meaning के base की 5 type है, creation के base पे तीन होते हैं बटा, simple, compound or complex औरक्स, और झाल किस्ष़ द्टन सबसी दुख रियल जुख सबस्टन किस्ष़ सबस्टन यह क nerd पा स्बस्टन सह strong जुआसाँ किस्पटन झाल झाल